नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life. बात करते हैं तुनिशा शर्मा के केस की। तुनिशा शर्मा के केस में हाईकोर्ट में शीज़ान खान की सुनवाई नहीं हुई तो ये कयास लगाए गए थे कि devendra fadnavis से मुलाकात करेगा शीज़ान खान का परिवार। तो वहीं अब शीज़ान खान के परिवार ने नहीं बल्कि तुनिशा के परिवार ने एक बड़ी शातिर चाल चली है। दरअसल तुनिशा के परिवार ने devendra fadnavis से मुलाकात की। पहले संभावना जताई जा रही थी, कहा भी ये गया था कि शीज़ान खान का परिवार जाएगा, फलकनाज जाएंगी, शीज़ान के वकील जाएंगे devendra fadnavis के पास, उनसे न्याय की गुहार करेंगे, मदद की मांग करेंगे। मगर यहाँ पर पूरा जो मामला है वो पलट चुका है, पूरा जो खेल है वो बदल चुका है। एक और जहां, अ, शीज़ान के परिवार के का संभावना जताई जा रही थी कि वो devendra fadnavis के पास जाएंगे, तो वहीं अब तुनिशा का परिवार उनके पास पहुंच गया, उनसे मुलाकात की और तुनिशा के परिवार को भी सांत्वना दी है devendra fadnavis से, और साथ ही मदद की गुहार जो उन्होंने की उस पर भी उन्होंने बातचीत की है। ऐसे में अगर आगे आने वाले दिनों में शीज़ान खान का परिवार उनसे मुलाकात करने के लिए जाता भी है तो क्या शीज़ान खान के परिवार को भी वैसी ही स्वान-, सांत्वना दे पाएगा? अ, ब-, बीजेपी के सरकार वैसे ही स्वांत-, सांत्वना दे पाएगी? क्या devendra fadnavis उसी तरीके से उनसे भी बातचीत कर पाएंगे? ये बहुत ही दिलचस्प होगा देखना, क्योंकि यहाँ पर, अ, पूरा जो, अ, खेल है बद-, बदल गया। पहले, अ, devendra fadnavis की बात क-, कही जा रही थी कि वो इस पूरे केस में कोई भी मदद नहीं करेंगे शीज़ान खान के परिवार की। हालांकि शीज़ान खान का परिवार भले ही उनसे मिलने के लिए पहुंच जाए, तो वहीं उनसे पहले, अ, वनिता शर्मा पहुंच गई उनसे मुलाकात करने के लिए। हालांकि वनिता शर्मा उस वक्त कोर्ट में नहीं पहुंची थी जब शीज़ान खान की सुनवाई होने वाली थी, यानी कि 30 जनवरी को। ना तो उनकी माँ पहुंची, ना ही, अ, ना तुनिशा शर्मा के वकील पहुंचे। तो, अ, वहां वनिता शर्मा पर ये प्रश्न चिन्ह उठाए गए थे कि आखिर हाईकोर्ट ने जब उ-, उन्हें बुलाया था, हाईकोर्ट का बुलावा था, तो वो चंडीगढ़ से क्यों नहीं आई? तो यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि वनिता शर्मा महाराष्ट्र पहुंच चुकी हैं और ना केवल पहुंच चुकी हैं, उन्होंने devendra fadnavis से मुलाकात भी कर ली। अब देखना ही होगा कि devendra fadnavis से मुलाकात करने के बाद आगे आने वाले दिनों में उन्हें कैसी मदद मिलती है और क्या जो संभावनाएं जताई जा रही थी कि, अ, शीज़ान का परिवार उनसे मुलाकात करने के लिए पहुंचेगा devendra fadnavis से, तो क्या आगे आने वाले दिनों में ऐसा हो सकेगा, या फिर शीज़ान खान का परिवार, अ, डिप्टी सीएम से नहीं बल्कि सीएम से मुलाकात करने के लिए एकनाथ शिंदे का दरवाज़ा खटखटाएगा। ये भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। अगर ऐसा होता है तो राजनीति तय है दोनों ही पार्टियों में भी, क्योंकि महाराष्ट्र में इस वक्त गठबंधन की सरकार है। ऐसे में ये देखना होगा कि अगर शीज़ान का परिवार सीएम का दरवाज़ा खटखटाता है तो आगे आने वाले दिनों में ये दोनों पार्टियां आमने सामने कैसे नजर आएंगी। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही, देखते रहे next9life।